क्या हो गया? आप व्हील चेयर पे क्यों?
सर, वो जो सामने बिल्डिंग है, मैं उसकी तीसरी मंजिल से कूद गया था,
हाँ? क्यों?
क्योंकि मेरा सीजीपीएससी में चयन नहीं हुआ और ना कभी होगा।
ऐसा क्यों?
क्योंकि सर, मैं एक गरीब परिवार से आता हूँ।
पर तुम तो पढ़ाई में काफ़ी अच्छे हो, फिर भी सीजीपीएससी में नहीं हुआ। बता सकते हो क्यों?
गरीबी सर, बचपन से ही पढ़ाई में बहुत तेज था। माँ बाप गरीब थे, पर उनका सपना था कि मैं बड़ा होकर एक अफसर बनूं और उनका नाम रोशन करूं। यहाँ आया तो देखा कि यहाँ तो सिर्फ पैसे वालों का और कांग्रेसी नेताओं के बच्चों का ही चयन होता है। मैं डर गया। मैं और ज़्यादा मेहनत करने लगा। सोचा कि सरकार मेहनती युवाओं को मौका ज़रूर देगी, उनके साथ धोखा नहीं करेगी। सोलह हड्डियां टूटी, दो महीने सोचने का मौका मिला। तब बात समझ में आई ये एक गरीब घर का बेटा छत्तीसगढ़ में कोई अफसर नहीं बन सकता है, ये हमारी किस्मत में ही नहीं है। आज मेरा सीजीपीएससी में चयन नहीं हुआ है, उसका कोई अफसोस नहीं है सर, क्योंकि अब पता लग गया है कि इस कांग्रेस सरकार में हम युवाओं का कुछ नहीं हो सकता है।
हम्म युवाओं के साथ छल तो कांग्रेस के खून में है। देखिए, आपका सीजीपीएससी में चयन ना होने का कारण आपका गरीब होना ही नहीं, बल्कि साथ ही एक कांग्रेसी का बेटा ना होना भी है। पर अगर कोई आपके पहचान का कांग्रेसी है तो कुछ हो सकता है।
तो सर, अब ऐसे धोखे से अच्छा है मैं गरीब ही ठीक हूँ।